दोस्तों, I D P के बारे में आपने न्यूज़ वाला जो भी कुछ सुनी होगी तो <clears throat> आप सुनते रहें, देखते रहें क्या हो रहा है। आपको I D P के बारे में शायद कुछ पता हो या ना हो, मेरे को नहीं पता था ये कि I D P की कितने बिलियंस ऑफ डॉलर की इसकी एक sales है, कितना profit है और इसके अलग अलग डिविजन्स के अलग अलग काफ़ी कुछ हब बूमिंग है और उनके जो बिगेस्ट मार्केट है वो इंडिया और चाइना, छोटी छोटी कंट्रीज और हैं। तो इनका मेजर जो बिजनेस है वो आईलेट्स है और स्टूडेंट रिक्रूटमेंट से इनको पैसे मिलते हैं। एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, एक्चुअली स्क्रीन पे मैं इसकी वो देख रहा हूँ एनुअल रिपोर्ट, ये पिछले साल की एनुअल रिपोर्ट है। आप अगर स्क्रीन पे देख रहे हैं तो आप ये ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स में है, ज़्यादा फ़र्क नहीं कैनेडियन डॉलर से, लेकिन थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा। Revenue देखें two hundred fifty point seven million Australian dollars total revenue है सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग का, जो कि सोलह से ज़्यादा बढ़ा है और five point five point seven growth है। प्रॉफ ग्रॉस profit एक सौ तीन मिलियन डॉलर profit है आईलेट्स ट्रेनिंग पे ही। एवरेज फीस तो two hundred seventy five Australian dollar जो फीस है वो तो फीस है, उसमें तो कोई चक्कर नहीं है। लेकिन इसमें देखिए आपको एक आध लाइनें मैं आपको बताऊंगा और आप भी थोड़ा हैरान रह जाएंगे कितना बड़ा जाइंट है इसमें इंग्लिश ट्रेनिंग वगैरह में और सॉरी इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग में। आ, दो हज़ार सत्रह में इन्होंने नौ लाख दस हज़ार टेस्ट किए हैं और रिकॉर्ड इन्होंने खुद ही कह दिया है। ये सब दो हज़ार सत्रह का है। This growth was an improvement on the three point one percent increase from uh, two thousand sixteen. Asia remains, ये देखिए ये है असली चीज पढ़ने वाली यहाँ से, uh, इसके नीचे, Asia remains the key engine of growth for growth sorry in I E L T S for I D P, with approximately fifty percent of the group test volume conducted in that region. fifty percent volume सारा एशिया में हो रहा है जो जो टेस्टिंग का है। और as noted in the Asia segment, I D P largest market for I E L T S is in India, was impacted by demonetization हुआ था, उससे उनके पास लोग लोगों के पास पैसे, according to what they are saying कि भाई थ्री परसेंट डिक्लाइन हो गया, लोग नहीं आए। पर आप ये देखें कि India is the biggest market for I E L T S I D P के लिए, और इसने पिछले साल भी मेरे ख्याल छः नए ऑफिस खोले हैं। इससे मालूम पड़ता है कि इंडिया का कितना बूमिंग बिजनेस है I E L T S का I D P के हाथ, और कितना पैसा बना रहे हैं। और ये आपको revenue तो दिखाया हुआ है यहाँ पर two hundred fifty million Australian pound सिर्फ लैंग्वेज टेस्टिंग से, सिर्फ लैंग्वेज टेस्टिंग से आप देख लें। और इंडिया के बाद जो फिर नई कंट्रीज भी बाद ये लोग अंदर वो इन जाने लगे, including Nepal, Japan, Greece. Nepal was the standout performance group with very strong performance aided by rising demand for study abroad and migration to। ये है असली धंधा, ये है बस इसको कैपिटलाइज कर रहे हैं। जिन कंट्रीज में लोगों ने बाहर जाना है पढ़ाई के लिए या migration to English speaking countries, वहां पर I D P ने अपनी दुकान जमा लेनी है और वहां से इतना profit मिलना है। इसमें आगे देखिए एक बड़ी फनी लाइन है, कंपनी है ऑस्ट्रेलिया की, लेकिन volumes decline in Australia due to impact of competition. The rate of decline slowed relative to that experienced in two thousand sixteen uh, financial year. Australia में डाउन जा रहा है, इंडिया में ऊपर जा रहा है और बाकी नेपाल में भी उन्होंने कहा कि बहुत स्ट्रांग है। हमारी कंट्रीज जो है ना, ये इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान, ये सब पांच छह कंट्रीज जो इस ग्रुप में है ना, हमारी कंट्रीज में इतना ज़्यादा क्रेज है बाहर जाने के लिए कि बाहर की गोरियों की कंपनी आके कैपिटलाइज कर रही है कि आओ इंग्लिश सीखो, इंग्लिश की टेस्टिंग करेंगे और आपको प्लेसमेंट करेंगे, वहाँ से कमीशन लेकर ये लोग आगे अपनी revenue कमाएंगे। और कितना revenue, मिलियंस ऑफ डॉलर्स की बात हो रही है यहाँ पर, छोटे एक दो रुपए की बात नहीं है यहाँ पर। और आपको दिखाते हैं कि कितनी सब्सिडरीज इन्होंने बना रखी हैं। लाइन लगी हुई है, पढ़ना शुरू करते हैं, थोड़ा इसमें टाइम लग जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड में I L T S Australia private limited, I D P world private limited, I D P education in Korea, I D P education services ये थाईलैंड में है, I D P education Australia Thailand company, English language teaching है, I D P education Vietnam limited company, student placement, Yawasang Pendidikan Australia, ये इंडोनेशिया के वो उसमें ली है, I D P consulting Hong Kong, I D P education India, student placement examination. आप देखिए हंड्रेड परसेंट सबकी इन्होंने इसमें ओनरशिप रखी है। I D P education L L C U S A, और कितनी कंपनियां खोल रखी हैं भाई मेरे भाई भाई जी यार बस करो भाई बस करो, कितना तगड़ा जाल बिछा रखा है। ओह, hot courses India private limited, ये पता नहीं क्या है hot courses India private limited, यहाँ पर क्या चक्कर चल रहा है। हॉट कोर्सेज नेपाल में भी है, ये सब बहुत कुछ लंबा चक्कर चल रहा है भाई। अंत में थोड़ा सा समराइज कर दे, एनुअल हाइलाइट्स हैं इनके एनुअल रिपोर्ट की। स्टूडेंट प्लेसमेंट सर्विसेज जिससे कमीशन वगैरह मिलती है यूनिवर्सिटी से, अप एक सौ तीन million dollars. Wow. I D P students gain entry into more than thirty-four thousand five hundred courses at leading university education providers in English-speaking countries. Strong increase in number of students studying in Canada and U K. Canada में तो हमने पंजाबी बंदे जा रहे जा रहे हैं यहाँ पर एक लाख पचास हज़ार तो वो सिर्फ इंडिया इंडिया के ही हैं, बाकी तो है ही हैं। अब आप सोच लें कि इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग ये है असली चीज, English language testing two hundred fifty million dollars Australian dollars.
Wow, that's a lot of money just by English testing, brother. I D P expanded its network to Nepal, Japan, Greece, Germany and Cyprus. जहाँ जहाँ पर ये सारी कंट्रीज है ना, नेपाल के लोग बाहर जाने के लिए बैठे हैं, जापान के, चलो मैं मानता हूँ कि जापान के लोग जाते हैं इंग्लिश सीखने, उनको कुछ इंग्लिश चाहिए तो वहाँ भी उन्होंने जाल प्रचार किया। ग्रीस में भी, अगर ग्रीस में किसी को इंग्लिश वगैरह सीखना है, कुछ करना है, तो उन्हें भी आगे कहीं जाना है, इंग्लैंड जाना है, कहीं और जाना है, तो वहाँ भी इंग्लिश का चक्कर है। जर्मनी में भी, I don't understand why in Germany and Germany and Cyprus, वहाँ पे भी बहुत सारे फॉरेन स्टूडेंट्स बैठे होंगे, जो बाहर के स्टूडेंट, एशियन स्टूडेंट बैठे होंगे, जो भी सोच रहे हैं वहाँ से इंग्लिश लैंग्वेज करके बाहर जाएं, या जर्मनी वाले भी हो सकता है कि थोड़ा बहुत बाहर जाने के लिए इच्छुक हों तो इंग्लिश दे रहे हैं। हर जगह इंग्लिश का ही बोलबाला चल रहा है। इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग भी करते हैं, पता नहीं क्या टीचिंग करते हैं ये नहीं पता मैं कहाँ टीचिंग कर रहे हैं, क्या करा रहे हैं ये लोग। अच्छा, छोटे मोटे कोर्स करते हैं जैसे certificate in English language teaching of adults. तो ये देखिए भाई, ओहो हो, बहुत तगड़ी इसने आ, मतलब का वो है, मेरे को नहीं पता था इतना तगड़ा नहीं का, लेकिन इससे मालूम पड़ता है कि भाई आ, कितना अच्छा। और ये है चेयरमैन साहब, I am pleased to present I D P's annual report for the financial year of दो हज़ार सत्रह, ब्ला ब्ला ब्ला, काफ़ी सारा लिखा हुआ है। और टोटल ग्रुप, इसको मैं बंद कर दूं क्योंकि क्योंकि ये जो फाइल बहुत लंबी है, सौ पेज से ज़्यादा की फाइल है। टोटल ग्रुप revenue देखिए कितना, three hundred ninety four million, a nine percent increase from the year of two thousand sixteen. I D P के बारे में <clears throat> जो भी खबरें चल रही हैं आजकल, इंग्लिश का टेस्ट, फलाना टेस्ट, नियाग्रा कॉलेज दोबारा करो, ये करो, वो करो, तो मैंने सोचा मैं I D P के बारे में थोड़ा पता तो कर लूँ I D P करती क्या है। तो उनकी एनुअल रिपोर्ट मैंने देखी और मेरी तो आंखें दंग रह गई, मैं खुद रंग आंखें सॉरी आंखें मेरी खुली की खुली रह गई और मैं दंग रह गया कि इतना इनका revenue है, इतना इनका बड़ा चाल है। So I did not know this. So thank you very much for watching. आप जरूर कमेंट अपना डालें, आपको जो पता है वो लिखें, अगर कुछ शेयर करें, अपने कोई फीडबैक जरूर लिखें। I read each and every comment. Thank you very much.